श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? 9 जून को गंगा दशहरा है, गुरुवार का दिन है। केवल एक उपाय आपको करना है, एक टुकड़ा गुड़ और एक साबुत हरा मूंग से। बहुत ही अचूक उपाय है। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुनकर के समझाने का पूरा प्रयास करूंगा। अगर पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट में हमेशा की तरह श्री शिवाय नमस्तुभ्यम ज़रूर लिखें। देखिए, गंगा दशहरा पर गजकेसरी योग है, रवि योग है, बुधादित्य योग है, तो कई दुर्लभ योग का निर्माण भी हो रहा है और आपको केवल एक आसान सा उपाय करना है। देखिए, करना क्या है, आज के दिन आपको शिव मंदिर में जाना है। देखिए, करना क्या है, एक तांबे का पात्र लें, उसके अंदर जल भरें, ठीक है। अब आपको थोड़ा सा गुड़ लेना है। गुरुवार का दिन है इसलिए हमें गुड़ लेना है। साथ ही साथ अगर आपके यहाँ पर गंगा जल है तो आप गंगा जल लें, क्योंकि गंगा दशहरा पर गंगा जल डाल करके अगर भगवान शिव का अभिषेक करते हैं तो माँ गंगा बहुत प्रसन्न होती है और आपकी जो भी मनोवांछित इच्छा है वो परिपूर्ण करती है। यदि गंगा जल नहीं है तो केवल जल के अंदर गुड़ डालें, ठीक है। और साथ में आपको एक हरा मूंग, एक बेलपत्र और लाल चंदन, लाल चंदन नहीं है तो थोड़ा सा गुड़ ले लें। अब आपको बिल्कुल ध्यान से समझना है इस क्रिया को। ये सब सामग्री लेकर के आपको शिव मंदिर में जाना है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, जो गुड़ वाला जो जल है वो भगवान शिव के ऊपर ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए आपको अर्पित कर देना है। ध्यान रखें, अगर गंगा जल है तो गंगा जल से भी आप भगवान शिव का अभिषेक कर सकते हैं। जो भी आपकी इच्छा हो, जो भी मनोकामना है, वो महादेव आपकी बहुत जल्द परिपूर्ण कर देंगे। अब आपको दूसरा उपाय करना है। देखिए, करना क्या है, एक बेलपत्री लेना है। देखिए, अगर आपके पास बेलपत्र नहीं है तो आप भगवान के ऊपर, शिव जी के ऊपर जो चढ़ा हुआ बेलपत्र है उसका उपयोग कर सकते हैं। वापस से उसे शुद्ध करके आपको उसका इस्तेमाल कर लेना है, ठीक है। बेलपत्री है ना, बेलपत्र की जो चिकनी वाली साइड है वहां पर आपको लाल चंदन लगाना है। यदि आपके यहाँ पर लाल चंदन नहीं है तो आप क्या करेंगे, थोड़ा सा गुड़ लेंगे, उसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और उस गुड़ वाले पानी को आपको इन पत्तियों पर लगा देना है। बड़े ही ध्यान से सुनना, अगर लाल चंदन नहीं है तो आपको ये करना है, नहीं तो लाल चंदन का ही उपयोग करेंगे आप। अब आपको क्या करना है, अशोक सुंदरी वाले स्थान पर सबसे पहले वो हरा मूंग जो है ना वो आपको रखना है। यदि आपको कोई भी समस्या है आपके जीवन में तो आपको वो दूर हो ऐसी प्रार्थना करके आपको हरा मूंग अशोक सुंदरी वाला स्थान, जो यहाँ पे शिवलिंग के यहाँ पर अशोक सुंदरी वाला स्थान है ना, यहाँ पर रखना है। ध्यान रखें, शादी ब्याह से जुड़ी कोई भी समस्या हो तो वो दूर हो जाए, अगर पति पत्नी में क्लेश है तो वो दूर हो जाए, तो ऐसी कोई भी समस्या हो वो कह करके मन में धार करके वो हरा मूंग आपको रख देना है, ठीक है। अब इसके ऊपर आपको ये बेलपत्री रख देनी है। ध्यान रखें, जो आपने गुड़ वाला पानी या आपने लाल चंदन लगाया है वो अशोक सुंदरी वाले स्थान पर टच होना चाहिए। आपकी जो भी इच्छा है मनोवांछित फल को पूरी करने के लिए इस, इस गंगा दशहरा पर गुरुवार के दिन वो पूरी हो, ऐसी आपको प्रार्थना करके इस प्रकार से ध्यान रखें, जो डंडी है वो जलाधारी की तरफ होनी चाहिए और इस प्रकार से आपको ये बेलपत्र रख देना है। तो बड़ा ही आसान सा उपाय है। अगर कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती बिल्कुल भी नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।